हेलो फ्रेंड्स इस नेहा फ्रम राजकुमारी ड्रेसपलाई का प्रिंसिस तो बड़े दिनों बाद आज हम वीडियो बना रही हैं और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो हमारी टीम ने डिसाइड किया है कि अब हम रोज कुछ ना कुछ टॉपिक्स पर डिसकस करेंगे आप सभी लोगों के साथ और अपने व्यूज शेयर करेंगे और हमारे बिजनस में डे टूदे जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं या कहां पर हमने इंप्रूफ कर सकते हैं तो आज मैं आप सभी के साथ इंस्टा फ्रॉट बिजनस के बारे में आपसे डिसकस करूँगी कि हमारे अकाउंट में रिसेंटली हमने क्या एक्टिविटी नोटिस की तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक के बारे में एक्चुली हुआ ये लास्ट टू डेज बैक मेर एक मेसेज आया कि मैं मैंने एक और की आपकी वेब्सीस से और आपी तक हमारे पस डिलीवर णहीं हुआ तो फिर मैंने और डीप में एउंट्षां के कहां से जदए और किया आपकी और अडी क्या है तो मैं मैं के पास कोई बी Odder IT थी ही नहीं फिर मैंने मूछ आप ने किसको और्डर किया brav パली कि मैंने पयमेंट भी कर दिया है तो मैंने बोला कि आपने किसको पयमेंट किया है आप मुझे दिखा सकते हैं कुछ प्रूफ तो और नहोंने मगें गूगल पेमेंट यह गूगल पेकर फुन पेैमेंट कीया है वो screenshot share किया वो number हमारा था ही नहीं है actually मैं फिर मैंने का कि ये तो हमारा business number ही नहीं है जिसके आपने payment किया है ये number हमारा कोई भी official account आप चेक करेंगे हमारे तीन instagram पर pages है राजकुमारी.duolab, राजकुमारी official and kidsphere के लिए little राजकुमारी तो इन तीनों account में से किसी पर भी ये number नहीं था जो उन्होंने जितने payment किया तो ये थी उनकी problem अब मैं बताती हूँ कि ये उनको problem हुई क्यों actually पहली चीज़ उन्होंने चेक नहीं किया कि वो order किसको कर रहे है और हमारे website पर कौन से number पड़े हुए है तो उन्होंने किसी ने हमारे किसी post के उपर comment कर दिया कि अगर आपको order करना है तो आप इस number पर message करिए अब इतने सारे किसी भी post की reach अच्छी होती है तो उस पर 800, 700 ऐसे comments आते हैं तो हम सारे comments नहीं पड़ सकते और उन comments पर कौन क्या reply कर रहा है ये भी हम नहीं देख सकते हैं तो अब किसी ने reply कर दिया कि आप मेरे पास message करिए तो मैं आपका order confirm करता हूँ उसके बाद उस पंदेख से उनकी बात ही उसने fake WhatsApp business profile बना रखी थी उस पर राज कुमारी का logo लगा दिया और कुछ हमारे products जाल दिये तो ये तो बहुत आसानक कोई भी अपनी fake profile बना सकता है WhatsApp business पर उसके लिए कोई verification कुछ भी required नहीं है तो इस तरह से उसने बना लिया एक dummy हमारा account बना लिया और उस madam का order उसने ले लिया और उन्होंने payment भी कर दिया अब उसके बाद जब उनका order डिलीवर नहीं हुआ तब वो मेरे पास आये कि मैं मैंने order किया आप order अभी तक आया नहीं है तो इस तरह कि बहुत सारे frauds हो रहे हैं इंस्टाग्राम पे आजकल मेरा बस यही बोलना है आप लोगों से आप लोग कभी भी इस तरह कि किसी भी unknown लोगों को आप वैसे ट्रांसफर मत करिए अगर आपको कोई भी order place करना है या तो आप website पे करिए सबसे safe option है कि आप लोग website पे order करिए ना कि किसी भी WhatsApp पे या किसी के Instagram के DM पे बेटर रहता है कि हम website पे directly हमारी official website आपको पता ही है www.raajkumari.co तो आप वहां पे जाके order place कर सकते है easily अगर कोई order place करने में problem भी आती है तो हमारे official accounts पे DM करिए और हमारे official दो ही contact numbers है वो भी हमने अपने business pages पे दे रखे हैं सारी number आप वहां पे message करिए या email कर सकते हैं तो इस तरह कि किसी भी unknown person को आप payment मत करिए और कर दिया हम तो नहीं जानते भी नहीं है तो इस तरह के frauds पे बचिए यह था एक topic जो आज मैंने cover किया है ऐसे बहुत सारे cases और बहुत सारे scenarios है जहां पे लोगों के साथ fraud हो जाता है Instagram पे तो एक topic मैंने cover किया हुआ है इस तरह कि अगर आपके mind में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइप करिए और जादा से जादा लोगों तक यह वीडियो शेयर करिए ताकि उनके साथ ऐसे frauds ना हो सकें क्योंकि Instagram पे लाखों profile लोगों ने बना रखी है और even genuine followers भी दिखाई देते हैं उनके पता नहीं कैसे बन जाते हैं पर trust वर्दी नहीं है कुछ profiles Thank you so much So, मिलते हैं आप सभी से next video में